पिछले episode में आपने देखा कि अनन्या और आकाश की शादी हो जाती है और वक्त के साथ साथ दोनों में प्यार बढ़ता ही जाता है। वहीं आकाश के काम में भी तरक्की होने लग जाती है। अनन्या अपनी माँ और बहन से मिलने जाती है तो उसे वहीं से वापस भगा दिया जाता है। वहीं अनन्या को सिर्फ अब एक ही दुख था कि उसके पापा उससे बात नहीं करते थे। एक दिन अनन्या और आकाश किसी ठेले पर बर्गर खा रहे थे, तभी अपने पीछे किसी को देखकर अनन्या हैरान हो गई थी। अब आगे अनन्या जैसी पीछे घूमती है, वो देखती है कि वहाँ रजनी और वंशिका खड़े हैं और वंशिका ने बहुत सुंदर साड़ी पहनी है और चूड़ा भी पहना है। वंशिका, तुम्हारी शादी हो गई? बहुत प्यारी लग रही हो। हाँ हो गई। देखो मेरी साड़ी और ये गहने देखे हैं कभी? और इसका तो हाल देखो, जैसे पहले घटिया बनकर रहती थी, अभी भी वैसी लग रही है। बहुत बहुत बधाई हो वंशिका। माँ, उस दिन जब मैं घर पर आई थी तब शादी का ही प्रोग्राम चल रहा था ना, और आपने मुझे आने तक नहीं दिया। तो क्यों आने दें? आखिर तू लगती ही क्या है, इसकी सौतेली बहन और मेरी सौतेली बेटी।
अगर आपको इससे इतनी प्रॉब्लम है तो फिर अभी आपने इसे क्यों बुलाया? सीधे क्यों नहीं चले गए?
ओ हेलो, ज्यादा बकबक करने की जरूरत नहीं है। मैंने तो इसे दिखाने के लिए बुलाया है कि कितने अमीर घर में शादी हुई है मेरी। मैं बहुत खुश हूँ। तुम मेरी छोटी बहन हो, तुम्हें खुश देखकर मुझे अच्छा लग रहा है। बस बस, अब ज्यादा देवी मत बन। हाँ, बेचारे देखो तो एक ठेले पर बर्गर खा रहे हैं। ओहो, तो मम्मी इनके पास कहाँ पैसे होंगे? चलो मैं तुम्हें फाइव स्टार पर लेकर चलती हूँ, इन्हें ठूसने दो यहीं। हाँ हाँ चलो, मेरे जवाई का तो बहुत बड़ा बिजनेस है। अगर आप मानो तो आकाश जी भी आपके जवाई ही हैं। सौतेला जवाई, और सौतेले लोगों से हमें कोई रिश्ता नहीं रखना। चलो वंशिका। वंशिका और रजनी इतराते हुए वहां से चली जाती है, पर अनन्या अपनी माँ और बहन से मिलकर खुश थी। कितनी अच्छी लग रही थी ना मेरी बहन, खुश थी, बहुत अच्छी बात है।
अनन्या, तुम कैसी हो? वो तुम्हें इतना दुख देते हैं और तुम हो कि उनकी खुशी में खुश हो रही हो।
तो क्या हुआ, वो मुझे सौतेला मानते हैं, लेकिन मैं उन्हें नहीं मानती, इसीलिए उनकी खुशी में मुझे खुशी ही होगी।
तुम्हारी खुशी से उन्हें जलन होती है, वो तुम्हें कभी खुश नहीं देखना चाहते।
कोई बात नहीं आकाश, हमें उनकी तरह नहीं बनना है। खैर, घूमते फिरते हुए दोनों घर आ जाते हैं। दूसरी तरफ वंशिका के पति मनीष का अच्छा खासा कारोबार चलता था और वो काफी अमीर भी था। तो वंशिका अपनी माँ को लेकर घर आती है।
अरे दोनों माँ बेटी कहाँ गई थी?
जी, मैं मम्मी को घुमाने ले गई थी।
क्यों, नया शहर है क्या तुम्हारे लिए? यहीं तो रहती आ रही हो शुरू से।
बेटा, शादी के बाद माँ बेटी को एक दूसरे के साथ रहने का ज्यादा चाव हो जाता है।
इतना ही शौक है तो आप वंशिका को घर ले जाइए, यहां मत आया करो बार बार।
मैं कौन सा रोज रोज आती हूँ? आप मेरी मम्मी से ऐसी क्यों बात कर रहे हैं?
क्योंकि ये मेरा घर है और मुझे ज्यादा इंटरफेरेंस और मुंह लगना पसंद नहीं है।
आप नाराज मत होइए जवाई जी, बस मैं तो जा ही रही हूँ। अच्छा वंशिका बेटा, ध्यान रखना, चलती हूँ।
असल में मनीष घमंडी था और वो अपने घर या ज़िंदगी में किसी की दखल अंदाजी पसंद नहीं करता था। दूसरी तरफ़ दिन ब दिन आकाश का काम बढ़ता ही जा रहा था और उसने काफ़ी बड़ी दुकान भी ले ली थी। दोनों पति पत्नी दुकान पर ही थे।
अनन्या, सच में, तुम तो मेरे लिए बहुत लकी हो। कितना अच्छा काम चल रहा है हमारा।
ये तो बहुत अच्छी बात है, भगवान की कृपा है हम पर।
ये सब तुम्हारे आने के बाद ही हुआ, वरना इतने सालों से तो मेरी कभी तरक्की नहीं हुई।
चलो अच्छी बात है, किसी को तो मेरी वजह से खुशी हो रही है।
ऐसा मत बोलो प्लीज़, मैं तो तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ।
आकाश उसे गले से लगाने के लिए आगे आता है। अरे अरे, कंट्रोल, दुकान पर है हम। <laughs>
<laughs> कोई बात नहीं, घर जाकर करूँगा।
वहीं वंशिका का पति काम में इतना बिज़ी रहता था कि वो वंशिका को टाइम ही नहीं दे पाता था। कॉल पर वंशिका अपनी माँ से बात कर रही थी। कॉल पर, मम्मी पता है, ये तो इतने बिज़ी रहते हैं आजकल, बात ही नहीं करते मुझसे। हाँ तो क्या हुआ बेटा, काम करेगा तभी तो कमाएगा अच्छा, तभी तो तू ऐश करेगी। वो तो ठीक है, लेकिन पति पत्नी का भी तो कोई रिश्ता होता है। ये तो कई बार दो दो तीन तीन दिन तक घर पर भी नहीं आते। तू ये सब छोड़, अच्छी बात है, भले महीना घर ना आए, पैसे तो आ रहे हैं ना? हाँ आ रहे हैं। अच्छा मम्मी, मैं बाद में फ़ोन करूँगी, रखती हूँ। वंशिका समझ गई थी कि उसकी माँ कुछ नहीं समझेगी। असल में वंशिका को अपने पति का प्यार चाहिए था और मनीष था कि उसे दो मिनट नहीं दे पा रहा था। रात में मनीष घर आता है, उसने काफी शराब पी हुई थी। आ गए आप? कितने लेट घर आए हैं, रात के एक बज गए हैं।
तो क्या करूँ?
आपने इतना नशा कर रखा है, छी, बदबू आ रही है। तभी मनीष वंशिका को थप्पड़ लगा देता है। उसकी इस हरकत पर वंशिका के होश उड़ जाते हैं। ये क्या किया आपने?
हे, तमीज से बात कर मुझसे।
मनीष उसे धक्का देकर साइड कर देता है और वंशिका रोने लग जाती है और मनीष सोने चला जाता है। क्या सोचा था मैंने और ये क्या निकले, इतने पैसे हैं लेकिन मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। दो महीने और ऐसे ही बीत जाते हैं और मनीष कई बार घर नहीं आता था और जब भी आता था नशे की हालत में ही होता था। वहीं आकाश ने कार भी ले ली थी और उस दिन आकाश और अनन्या कार से मॉल घूमने के लिए गए थे। इस मॉल में तो आप मुझे पहली बार लेकर आए हैं।
हाँ अनन्या, सोचा एक तो जगह छोड़ दूँ बाद में घूमने के लिए। <laughs>
हाँ, काफी अच्छा मॉल है वैसे।
हाँ, ढेर सारी शॉपिंग करवाऊँगा आज तुम्हें।
अनन्या और आकाश मिलकर खूब शॉपिंग करते हैं, खाना पीना भी करते हैं। उन्हें काफी रात हो जाती है।
रात के दस बज गए हैं अनन्या, आज तो फुल एंजॉय किया है हमने।
हाँ सच में, चलो अब घर चलते हैं। दोनों अपने कार में घर के लिए निकलते हैं। तभी रास्ते में अनन्या उसे रुकने का कहती है। रुको रुको आकाश, ये देखो आइसक्रीम वाला, मुझे आइसक्रीम खानी है।
अरे क्या हुआ? इस वक्त? यार गला खराब हो जाएगा तुम्हारा।
प्लीज प्लीज मुझे आइसक्रीम लाकर दो ना प्लीज।
अच्छा ठीक है, रुको।
आकाश एक तरफ कार रोक लेता है और दोनों उतर जाते हैं।
आइसक्रीम वाला सड़क की दूसरी तरफ था।
तुम यहीं वेट करो, मैं लेकर आता हूँ।
अनन्या वहीं खड़ी रहती है और आकाश दूसरी तरफ आइसक्रीम लेने चला जाता है। अनन्या यहाँ वहाँ चल रही थी कि अचानक उससे एक लड़की टकरा जाती है और अनन्या हैरान थी क्योंकि ये वंशिका थी। हे भगवान, वंशिका, ये क्या हाल बना रखा है तुमने? अनन्या, बचा लो मुझे। आकाश, जल्दी आओ। तभी आकाश भागकर उसके पास आता है। वो भी हैरान था।
ये क्या हुआ वंशिका को?
न जाने क्या हो गया है, जल्दी से इसे घर ले चलो। अनन्या उसे अपनी कार में बिठाती है और तीनों घर पहुंचते हैं। वंशिका बहुत डरी हुई थी। वंशिका, क्या हुआ? तुम्हें किसी ने मारा पीटा है ना? और इतनी डरी हुई क्यों हो तुम? किसने किया ये सब? मुझे माफ कर दो अनन्या, मैं कितनी बुरी थी, कितना गलत सोचती थी। मुझे लगा था कि सिर्फ अमीरी ही सब कुछ होती है।
लेकिन हुआ क्या वंशिका, बात तो बताओ।
मेरा पति मनीष इतना बुरा है, इतना नशा करता है और उसने मेरा देखो क्या हाल कर दिया। उसे बचती हुई मैं सीधा सड़क पर भाग पड़ी। लेकिन तुमने माँ से क्यों नहीं कही? वो समझाती उन्हें। क्या बात करूं, उन्हें जब भी कुछ बताऊं तो बस एक ही बात कहती है, पैसे तो है ना, पैसे से खुशी मिलती है। लेकिन ये सब झूठ है, मुझे समझ में आ गया है। हाँ, मैं तो पहले कहती थी। खैर छोड़ो, तुम शांत हो जाओ, मैं माँ से बात करती हूँ। कोई फायदा नहीं है उनसे बात करने का।
लेकिन हमें उन्हें खबर तो देनी ही होगी ना।
इस वक्त नहीं करते, वो घबरा जाएगी। सुबह होते ही मैं माँ को सब कुछ बता दूंगी। अभी फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आती हूँ। अनन्या अपनी बहन के घाव पर पट्टी कर देती है और सोने के लिए उसे कमरे में ले जाती है। अनन्या अगली सुबह रजनी को फोन करके सारी बात बताती है। रजनी बहुत घबरा जाती है और सीधा अनन्या के घर पहुंचती है। वंशिका का हाल देखकर वो भी रोने लग जाती है। वहीं आज शंकर के इंडिया आने का भी दिन था। कुछ दिन बाद रजनी के पास शंकर का फोन आता है। कॉल पर,
रजनी, कहाँ हो तुम? मैं घर के बाहर खड़ा हूँ और यहाँ ताला लगा है।
जी वो मैं अनन्या के घर पर हूँ।
तुम उस लड़की के घर पर क्यों गई हो? वापस आओ।
नहीं, आप यहाँ आ जाओ, मैं सब बताती हूँ।
हरगिज नहीं, मैं वहां कभी नहीं आऊंगा।
मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करती हूँ, आ जाओ, वरना बहुत देर भी हो सकती है। ये बात सुनकर शंकर थोड़ा डर जाता है और ना चाहते हुए भी वो अनन्या के घर पहुंच जाता है। पापा को देखकर अनन्या रोने लग जाती है। पापा, कैसे हैं आप?
मुझे तुमसे बात नहीं करनी है। मैं रजनी के कहने पर आया हूँ। कहाँ है वो? नमस्ते पापा जी, वो अंदर कमरे में है।
शंकर अंदर कमरे में जाता है तो वंशिका का हाल देखकर हैरान रह जाता है।
ये सब क्या है?
हमारे कर्मों के नतीजे, मेरा यह हाल मनीष ने किया है। रजनी उसे सारी बात बताती है और उसके पैरों में गिर जाती है।
अरे अरे, तुम मेरे पैरों में क्यों गिर रही हो?
मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने आपसे आपकी अपनी बेटी को दूर किया और देखो मेरी बेटी का ये हाल हो गया है।
मैं कुछ समझा नहीं, क्या कहना चाहती हो तुम?
पापा, मुझे भी माफ कर दीजिए, पाप तो मैंने भी किया था, इसीलिए मेरे साथ ये सब कुछ हुआ। इसके बाद रजनी उसे सारी बात बताती है कि कैसे उसने और वंशिका ने मिलकर अनन्या को शराब पिलाई थी और ताकि वो सबकी नजरों में गिर जाए। शंकर को ये जानकर बहुत बुरा लगता है कि उसने अपनी बेटी पर यकीन नहीं किया।
अनन्या बेटा, मुझे माफ कर दे, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई।
हाँ बेटा, हम सब तेरी माफी के लायक तो नहीं है, लेकिन हो सके तो कर दे। नहीं नहीं माँ, ऐसे मत कहिए, मुझे मेरा परिवार मिल गया और मुझे क्या चाहिए। चारों एक दूसरे के गले लग जाते हैं। वहीं आकाश और शंकर मिलकर मनीष को नशा मुक्ति केंद्र में भर्ती करवा देते हैं और कुछ ही टाइम में मनीष भी ठीक होकर आ जाता है और वंशिका भी अपने वैवाहिक जीवन में सुखी थी और अनन्या को भी अब जीवन का हर सुख मिल गया था। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.